हेलो दोस्तो हम वापस आगरे हैं एक न्यू वोडियो के साथ आज हमें कार्वोर केक बिनाएंगे अगर आपको पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना कि सबसे पहले हमें एक सरकल लेना है सेवन सेंटिमेटर रेडियस का और एक डायमेटर ड्रो करना है और फिर इसको कट कर लेना है और अब इन कार्डबोर्ड स्ट्रिप लेनी है 5 x 45 सेंटिमेटर की और इसको ऐसे फोल्ड करकर थोड़ा सुस्ट करा जाने जैसे मैं कर रही हूं अब इन तीनों इसको कर लेपे से कब कर दोड़ा के तीजिए ऐसे सैमे सेर्कल्स आपको दो और बनाने हैं यह वाले सैमे सेर्कल्स 5 सेंटिमेटर रेडियस के हैं और यह वाले सैमे सेर्कल्स 3 सेंटिमेटर रेडियस के अब इन सैमे सेर्कल्स पर हम यह वाले स्ट्रिप पेश्ट करेंगे अब आप 2 स्टिप्स और लेजे 4 इंटू 16 cm के और 5 cm रेडियस वाले समसर्कल्स को पेस्ट कर लेजे अब टू स्टिप्स और लेजे 3 इंटू 10 cm के और इने 3 cm रेडियस वाले समसर्कल्स को पेस्ट कर देजे और अब मैंने ये पेस्ट कर लेएं इन सबको एक साथ पेस्ट करने से पहले हम इसे टैपुरेट करेंगे तो हम टू स्टिप्स लेंगे एक की बिट तो थोड़ी सी कम होगी और एक की ज्यादा और इन्हें डिजाइनर से लेजे से कट करेंगे और केक पर पेस्ट कर देगे कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो, कर दो कर दो यह उपर वाली स्ट्रिप पेस्ट करने से पहले हम उपर एक रिबन पेस्ट करें है और रिबन के उपर ही एक स्ट्रिप यह पेस्ट हो गया है अब हम बाकी पेस्ट भी एक साथ पेस्ट कर लेंगे अबाब इक वाइड स्ट्रिप लेजिये और इसकों बो में चन्वर्ट करेंगे पेस्ट करेंगे झाल इजिये झाल झाल अब आप दो सर्कस लेजिए 1.5 cm रेडियस के और इन्हें वोगी बैक साइड पर पेस्ट कर दीजिए और कुछ मिनी सर्कल्स पर लेने हैं वो भी इस पर ही देश्ट करने हैं झाल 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 हम इस बोर्टों अब कें के दूपर पेस्ट करेंगे और शेंग एक साइड पेस्ट करेंगे झाल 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 मैं बन्सी डाल झाल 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 झाल